Hamari prithvi, ham aur hamare आसपास की सभी चीजें, ये सभी taaron से बने हैं। तारे जो हम आसमान में देखते हैं, ग्रह, chndrama और ulkapind, ये सभी कई बार मरते और punarjanm लेते हैं। In brahmandiyen ikaaiyon का एक जीवन chakra होता है। इसके बाद इनका अंत होता है, पर अंत के बाद भी इनके ang और वे सभी tatv जिनसे ये बने हैं, ये सभी antriksh में ही रहते हैं, जो नई sanranchanaon को जन्म देते हैं। ऐसे ही अरबों सालों पहले taaron और आकाशीय चीजों द्वारा हमारे तारे सूर्य और हमारे घर यानी पृथ्वी को जन्म दिया। पृथ्वी जिन चीजों से बनी है वे सभी tatv दूर दूर से चुन चुन कर लाए गए थे। आयरन पृथ्वी के आंतरिक केंद्र के लिए, ऑक्सीजन पृथ्वी पर हवा और पानी के लिए तथा कार्बन हमारे जीवन के लिए। सबसे पहले हमारा तारा यानी सूर्य बना। उसके कुछ लाखों साल बाद तक कोई ग्रह नहीं बने, बल्कि सूर्य का चक्कर धूल और बादल लगाते थे, जिन्होंने धीरे धीरे छोटे फिर बड़े पिंडों को जन्म दिया। उस समय हमारे सौरमंडल में पिंडों के द्वारा दूसरे पिंडों पर धमाके चल रहे थे। पिंडों के बनने के साथ ही उनमें ग्रेविटी भी बन रही थी, जिससे उनके आसपास के छोटे पत्थर और पिंड बड़े और ज्यादा ग्रेविटी वाले पत्थरों और पिंडों पर जाकर गिर रहे थे। पृथ्वी और बाकी सभी ग्रह उस समय आग के गोले थे, जहां लगातार परमाणु बम की तरह ulkapind आकर फटते थे। उस समय के ग्रह और आज के ग्रहों में कोई समानता नहीं दिखती। पृथ्वी की संरचना जैसी ये आज है, इसे ऐसी बनने में कई लाखों सालों का समय लगा, जहां सबसे आंतरिक हिस्सा सॉलिड, बीच का हिस्सा लिक्विड और सबसे बाहरी हिस्सा पथरीला क्रस्ट हो। हमारे तारे के सबसे करीबी चारों ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये सभी पृथ्वी की तरह ही रॉकी Planets हैं। इसके आगे के ग्रह गैस जाइंट और स्नो जाइंट हैं। पृथ्वी की स्थिति सौरमंडल में उस स्थान पर है जिसे हैबिटेबल जोन कहा जाता है, यानी ये सूर्य के इतने निकट नहीं है जहां ज्यादा गर्मी होती हो, और न ही इतनी दूर है जहां तापमान बहुत कम रहता हो।
और इसी स्थिति के कारण पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई। कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी पर उपस्थित पानी और पत्थरों की उम्र लगभग एक समान है, क्योंकि इनका जन्म पृथ्वी पर लगभग एक समय पर ही हुआ था। पृथ्वी की सूर्य से दूरी इतनी परफेक्ट है कि पृथ्वी पर पानी ठोस, द्रव और गैस तीनों रूपों में पाया जाता है। ब्रह्मांड में अभी तक ऐसा परफेक्शन हम और कहीं नहीं ढूंढ पाए हैं, क्योंकि ब्रह्मांड में ज्यादातर स्थानों पर पानी केवल बर्फ के रूप में ही मिलता है, जो लाइफ के लिए उतना सूटेबल नहीं है जितना कि तरल। इन सभी विशेष स्थितियों के कारण ही पृथ्वी पर जीवन है, जिसे हम ब्रह्मांड में अभी और कहीं नहीं ढूंढ पाए हैं। विज्ञान के अभी तक के सफर और भविष्य की संभावनाओं को जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।